हाई गाईज वेलकम तो अल फ्लेवर्स किचन आज हम बनाएंगे लंच रेस्पी बच्चों के लिए और पहली रेस्पी है फगेडी की यह बनाना बहुत ही अथान है और बच्चों को बहुत ही बसंदाती है और यहां मैं ले रही हूं थोड़ी की फगेडी यह दो बच्चो करें 2 बच्चों बच्चों ले रही हूं मैं चीजैंश फी एंशव 5 टी आगलोप ओर फंञ इंश्ट फ्रोल फंट्वां का की टूल thriller वनétait इवल स्पूर प्रमाजाब्स छीज्छान आफ टी पून गालिक पाउडर वन फोर टीवड्स पू हून तोमेटो केचप हाफ टी पैन आफ़ेयोगा भूनेंपे 30 सेगन के लिए भूनेगे और लो फ्लेम पर भूनेंगे, चिली फ्लेक्स डालूंगे अभी में, नमक डाल देंगे, और दालेंगे हम इसके अंदर पास्ता सॉस, और अब मैं डालूंगे इसके अंदर टमेटो कैच्छा, अच्छी तरह से से मिक्स कर लीजिए, इसे ज्यादा पकाने की जुरूत नहीं है, अब इसे हम एक से एड़ मिनट के लिए हम पकाएंगे, और अब मैं इसके अंदर डालूंगे पामजान चीज, यह ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है, तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, और अभी हम डालेंगे इसके अंदर ह तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी, यह बहुत ही अच्छा बना था, आप इसे जुरू ट्राइ कीजिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा, और बहुत ही क्विक रैस्पी है यह, सोबे में बनाने के लिए, और अभी मैं इसे मॉजरेला चीज के साथ गा और दूसरी रैस्पी है हमारी रोटी चीला, यह भी सुबे में बहुत जल्दी बन जाती है, और इसी हम पीजा का ट्विस्ट देंगे, और यहां मैं ले रही हूँ, दो टेबल स्पून बेसन, यहां मैं ने यलू और रेड कलर यूज किया है, आप कोई भी ले सकते हो, और वन टेबल स्पून ही है अनियन, 140 स्पून जीरा, और पानी यूज करेंगे हम, दो तिन टेबल स्पून, बेसर मिक्स करने के लिए, और तेल लेंगे हम, दो तिन टी स्पून, चीला बनाने के लिए, और यहां में ले रही हूँ, दो रोटी, आप चाहे तो आप यहां पर फ्रेश रोटी भी बना सकते हो, नहीं तो अगर आपके पास रात की बजी हुई रोटी है, वो भी यूज कर सकते हो, और वन टेबल स्पून है, यहां पर पीजा सॉस, और थोड़ी सी चीज है, चीज पादी ही यहां पर हम डालेंगे बैल पेपर, और अभी जो सारे मसाले हैं, वो भी इसके अंदर डाल दूँगी, मैं, जीरा पाउडर, धनिया, गरम मसाला, और नमक, जीरा भी डाल दीजिए, और अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी, यहां मैंने तीन टेबल स्पून पानी यूज किया था, पानी बहुत ही ध्यान से डालिएगा, एक दम से सारा पानी नहीं डालना है, धीरे-धीरे करके हम इसको मिक्स करेंगे, और यहां हमारा बैटर बनके रेड़ी है, अब देख सकते हैं, और अभी मैंने एक साइड पर पैन भी करम कर लिया है, और अभी मैं इसके उपर डाल रही हूँ, एक टी स्कून तेल, और हमारा तयार किया हुआ बैटर, अब हम इसके उपर रोटी लगा देंगे, एक अब और इसे पकने में पांस याट में लग जाते हैं, मेडियम टू लो फ्लेम पर पकाईएगा इसे, और जब इसकी जो साइड जेंड वो ड्राई सी होने लग जाती हैं, तो इसका मतलब जे पक चुका है, इसकी हम साइड च और चीज लगाएंगे उपर, आप चाहें तो आप इसे ऐसे ही ढग कर पका सकते हो, लेकिन मैं इसकी उपर एक और रोटी लगा दूँगी, जिससे के एक सैंडविच की तरह बन जाता है, थोड़ा सा तेल लगा लीजिए इसे, और इसे हम क्रिस्पी होने तक पकाएंगे, और एक स्पैचुला की यल्प से आप इसको प्रेस भी कर सकते हो, आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है, देखने में ही पता चल रहा कि यह बहुत क्रिस्पी बना है, और अब यह बन कर रैडी है, तो हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे, और इसे कट करेंग और आप देख सकते हैं कितनी असानी से यह कट हो गया है, अजर आपको मेरी रैस्पी अच्छी लगी हो, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मैं मिलूँगी आपको किसी और एस्पी के सास्त, तब तक करेंगे बैबाइ बैबाइ, तक यह वो मजगी आपको मेरी ने कितनी अच्छी आपको कुगी।